नमस्कार दोस्तों स्वागात है आपका हमारी योट्यूब चैनल फैक्ट मास्टर पर दोस्तों यूपी पुलिस भरती 2024 का जो है नोटिफिकेशन जारी हो चुका है आवेदन लिये जा रहे हैं और पहले दिन जो आवेदन लिये गये हैं लेकिन उससे पहले कुछ महत्वपूर बिंदू इस भरती से सम्बंदित आप लोगों के लिए जान लेना बहुत जरूरी है यदि आप यूपी पुलिस भरती की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों जो महत्वपूर बिंदू है उनको देख लीजिए एक बार यह जो भरती है लगभग 60,244 पदों पर होनी है और इसमें जो अनारच्छी सीटे रहेंगी अन्रिजर्ब्ड जो सीटे रहेंगी वो 24,102 रहेंगी और EWS आरच्छण वाली 60,24 सीटे रहेंगी अन्रिजर्ब्ड जो पूरी तरीके से पहले ही विग्यापन में निरधारित कर दिया गया है आवेधन सुरू हो रहे हैं आपके 27,12 से और पहले दिन जो आवेधन सुरू हो है उसमें लगबग 2,00,000 कंडिडेट्स ने रेजिस्टेशन किया है और लगबग 1,5,00,000 लोगों ने जो है फार्म को फिल कर दिया है अंतिमतित रहने वाली है 16 जनवरी 2023 और संसोधन की जो टेट रहेगी वो 18 जनवरी रहेगी तो ये पूरा सेनारियो है कुल मिला करके जो आवेधन सुलक रखा गया वो लगबग सभी वरकों के लिए ट्विटर अभियान चल ला था लोग प्रदर्शन कर रहे थे कि कुछ लोग उसमें बहुत ज़्यादा लोग बाहर हो गये थे जो बेरती थे तो इस वज़े से जो है छूट दे दी गई है उसमें उसकी संसोधित विग्यप्त जो है जारी हो गई उसमें 18 से 25 पुरुस वरक के और 18 से 28 महिला वरक के भिरती यानि पहले 18 से 22 था पुरुस के लिए अनारच्छित और 18 से 25 था महिला के लिए इसमें 3-3 साल की बढ़ोतरी कर दी गई है यानि कि जो अनारच्छित रहेगा वो 18-25 वर्स और महिला रहेगी 18-28 वर्स इसके अलावा जो अनिवर्ग है उसमें नियुमा अनुसर छूट दी जाएगी जो भी अनिवर्ग है तो ये थोड़ा सा यूपी पुलिस जो है जो भरती का विग्यापन आया उसमें थोड़ा सा जो भी में में चीज़े हैं मैंने आपको बता दी अब बात करेंगे इस वीडियो में पाठिक्रम अगर इससे संबंदित किसी कोई भी जानकारी आप चाहते तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें उसको लेके मैं वीडियो आपको बना के प्रोवाइड करवा दूँगा और आ बिखित परिच्चा होने वाली है आफलाइन होगी और ये परिच्चा वस्तुनिष्ट रहेगी ठीक है तो कि आज माल्लाइन का जमाना है आफलाइन परिच्चा हैं तो यह परिच्चh पूरी तरीके से आफलाइन होगी 300 अंक का पिपर रहेगा और 2 गंटे कर आपको पहला जो होगा सामा निग्यान यानि कि जी के जो फैक्टूल होगा यानि कि जो फैक्टूल प्रस्ण लगातार परिच्छाओं में पूछे जा रहे हैं वहां से आपका इसमें करेंट अफेर भी रहेगा और साथी साथ करेंट अफेर की अगर बात करें तो पिछले छे महीने पूछा जा सकता है और पिछले छे महीने की अगर बात करने तो बहुत ज्यादा जो है जियो पॉलेटिकल इसू हो चाहे इंडिया से रिलेटर कोई भी इसू बहुत सारे मुद्दे जो है पिछले छे महीने में आये हैं तो करेंट अफेर यहां पर आपको देखने को जरूर म सामा निग्यान में और किताबों के लिए अगर कोई आपको ना समझ में आ रहा हो तो उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूँगा कि कौन सी किताबे आपके लिए महतुपूर हो सकती है वहीं सामान हिंदी के 37% रहेंगे 74 अंकों के लिए इसके लाबा जो और तार्किक छमता इसके भी प्रसन 37 होंगे तो कुल मिला करके जो जो भी चार आपके सेक्सन होने वाले हैं ये सेक्सन बहुत ज़्यादा महतुपूर हो जाते हैं लगबग सम्में बराबर प्रसन पूछे जाएंगे और सभी के लिए दो अंक निरधारित किये गया है या जो होगी यहां से आपकी मेरिट ज्यादा बनेगी है लोग सम जो हिंदी होती है उसको बहुत हलके में ले ले लेते हैं लेकिन हिंदी जो है यहां पर आपको अच्छे अंक दिला सकती है इसके लावा जी के भी और खुल मिला के करेंट अफेर आपको जरूर पढ़ना पढ़ेगा लगबग पानगेज लिए छे महीने का अगर नहीं पढ़ पा रहे हैं तो चार महीने का आपको जरूर से जरूर पढ़ना है उसके लिए मैं बिरिफली जो है एक वीडियो के माद पूर बिंद जो है यहाँ पर 0.5 यह आपका कटेगा यानि कि निगेटिव मार्किंग होने वाली है इसमें और निगेटिव मार्किंग जो है बहुत ज़्यादा ठीक रहती उन भिरतियों के लिए जो भिरती बढ़िया अच्छे तरीके से concept रमस करके पढ़ाई करते हैं औ और जो है रिडात्मक जो अंकन है यह 0.5 रहने वाला है यानि कि अगर आप एक प्रस्न गलत करेंगे तो आपका 0.5 अंक कम हो जाएगा जितने भी अंक पा रहे हैं तो यह आपको एक प्रस्न पे यह गलत होगा आपका 0.5 कट जाएगा तो यह बहुत ज़्यादा महत्पू आएं तो यहाँ पर अगर आप लोगों को कोई बात समझ में नहीं आ रही किसी प्रकार की तो आप जो है केमेंट बाक्स में इसको मेंशन कर दीजिए और अगर पाठिक्रम की बात करें तो यह चार सेक्सन आपको जिसमें लगभग बराबर कुश्चन होने वाले हैं प्रत फिल लें अगर फिल कर लें अगर फिल करने में कोई प्राब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में मैं आपकी प्रसनों के जो है उत्तर आप लोगों को दे दूँगा फिलाल अभी तक दो लाग फिल जा चुके हैं इसके और आगे भी लगबग बहुत जदा फिल करना इस वज़े से आप अवेधन अभी कर लें क्योंकि यहां जो साइट है वो डाउन हो सकती है जिससे आपको समय से आ सकती है तो आप फिल करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि यहां पर बहुत जदा अवेधन आने की संभावना है किसी भी कोरी के लिए आप जो ह रिस्पॉंस आप लोगों को अच्छा रहा तो धन्यवाद